नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bihari Nonstopnews में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। 12 से 18 साल तक की उम्र वालों को लगेगी भारत बायोटेक की वैक्सीन, इमरजेंसी यूज के लिए डीसीजीआई ने दी मंजूरी। ओमिक्रॉन के खतरे के बीच एक अच्छी खबर सामने आई है। Drug controller general of India ने भारत बायोटेक की तरफ से तैयार की गई बच्चों की कोरोना वैक्सीन के इमरजेंसी यूज की मंजूरी दे दी है। डीसीजीआई की मंजूरी के बाद भारत बायोटेक की वैक्सीन फिलहाल 12 से 18 साल तक की उम्र वालों को लगाई जा सकेगी। इससे कम उम्र के बच्चों के लिए इस वैक्सीन के उपयोग पर अभी फैसला होना बाकी है। यह फैसला तब लिया गया है जब देश में ओमिक्रॉन के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। बच्चों को वैक्सीन कब से लगनी शुरू होगी यह अब तक स्पष्ट नहीं है, लेकिन जल्द ही इसे लेकर भी फैसला लिया जाएगा। बता दें कि अन्य देशों में बच्चों के टीकाकरण का काम काफी पहले से ही शुरू हो चुका है। ब्रिटेन, अमेरिका समेत कई अन्य देशों ने समय से पहले ही बच्चों को वैक्सीन लगा दी थी, लेकिन भारत में पहले बड़ों को वैक्सीन की दोनों डोज देने पर जोर दिया जा रहा था। हाई स्कूलों में शिक्षक बहाली का शेड्यूल जारी, 8 फरवरी से होगी काउंसलिंग। राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षक बहाली को लेकर सरकार ने आगे की तरफ कदम बढ़ा दिया है। छठे चरण के तहत हाई स्कूलों में 32,714 शिक्षकों की बहाली होनी है और इसके लिए शिक्षा विभाग ने शेड्यूल जारी कर दिया है। शिक्षा विभाग की तरफ से जारी शेड्यूल के मुताबिक मेरिट लिस्ट का अंतिम प्रकाशन 3 फरवरी तक कर दिया जाएगा और 8 फरवरी से काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अंतिम रूप से जिन अभ्यर्थियों का चयनित किया जाएगा उन्हें 17 और 18 फरवरी को नियोजन पत्र भी जारी कर दिया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने हाई स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। इस शेड्यूल के मुताबिक औपबंधिक मेगा सूची का प्रकाशन 10 जनवरी तक कर लिया जाएगा। इस सूची पर आपत्ति 11 से 25 जनवरी के बीच ली जाएगी। इसके बाद 1 फरवरी तक किसी भी तरह की आपत्ति का समाधान कर लिया जाएगा। अंतिम रूप से मेरिट लिस्ट का प्रकाशन 3 फरवरी तक कर लिया जाएगा और 8 फरवरी से नगर निगम के लिए मेरिट लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। नगर परिषद के लिए जिन अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा उनकी काउंसलिंग 9 फरवरी को होगी। Bihar में शराब तस्करों की अब खैर नहीं, ड्रोन से की जाएगी निगरानी। शराब माफिया और शराब तस्करों पर कार्रवाई में अब ड्रोन की मदद ली जाएगी। शराब तस्करों पर लगाम लगाने के लिए मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग ने कड़े कदम उठाने भी शुरू कर दिए हैं। इसी के तहत विभाग ने पटना में गश्ती दल को लगाया है। शराब माफिया और शराब तस्कर अब हो जाएं होशियार, अब ड्रोन की मदद से शराब के धंधे में लिप्त लोगों को पकड़ा जाएगा। राजधानी पटना के गंगा किनारे से लगातार मिल रही शराब की भट्टियों को देखते हुए राज्य सरकार के निर्देश पर मद्य निषेध उत्पाद विभाग की टीम ने ड्रोन का ट्रायल डेमो किया है। पटना के गंगा किनारे में अब ड्रोन से नजर रखी जाएगी। इन इलाके में संचालित होने वाली शराब भट्टियों और नाव से होने वाली शराब की तस्करी को रोकने का काम करेगी। शराब तस्करी को रोकने के लिए दियारा इलाके में ड्रोन से नजर रखी जाएगी। यह गश्ती दल सड़क से लेकर नदियों तक शराब की तस्करी पर पैनी नजर रखेगा और इसके लिए ड्रोन की मदद ली जाएगी। इसके अलावा शराब पीने वालों की धरपकड़ को तेज करने के लिए विभाग ब्रेथ एनालाइजर की मदद से जांच कर रही है। इसे हर गश्ती दल को दिया गया है। वहीं इसकी गुप्त सूचना देने वालों को प्रोत्साहित करने के लिए इनाम भी दिया जाएगा। मुंगेर में नहीं कम हो रही है किसानों की परेशानी, खाद के लिए बच्चों को लेकर लाइन में लग रही हैं महिलाएं। मुंगेर में किसानों की परेशानी कम होने का नाम नहीं ले रही है। बिस्कोमान किसानों को खाद की आपूर्ति कराने में नाकाम साबित हो रहा है। आलम यह है कि मुंगेर में खाद को लेकर महिलाएं अपने बच्चों के साथ सुबह से लाइन में लग रही है, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिल रही है। किसानों को चिंता हो रही है कि यदि उन्हें समय पर खाद नहीं मिलेगा तो फसलों की पैदावार प्रभावित होगी। बिस्कोमान भंडार में खाद के लिए किसानों की लंबी कतार लग रही है। केंद्र से खाद लेने के लिए किसान आपाधापी कर रहे हैं। शुक्रवार को बड़ी संख्या में किसान सदर प्रखंड परिसर स्थित बिस्कोमान केंद्र पहुंचे, जहां किसानों की लंबी कतार दिखी। आपाधापी में धक्का मुक्की भी हुई। किसानों ने खूब हंगामा किया। नौबत ऐसी आ गई कि पुलिस प्रशासन को बल का प्रयोग भी करना पड़ा, जिसके बाद किसान शांत हुए। एक किसान ने कहा कि सरकार का यह तरीका सही नहीं है। किसानों ने बताया कि एक आधार कार्ड पर छह बोरी खाद किसानों को दी जा रही थी, अब दो बोरा ही दिया जा रहा है। उसके लिए कई चक्कर लगाना पड़ता है। बिस्कोमान केंद्र पर खाद लेने के लिए लाइन में किसान के साथ महिलाएं भी थी। देश में लगातार बढ़ रहे हैं ओमिक्रॉन के मामले। Bihar में नाइट कर्फ्यू पर नीतीश ने दिया बड़ा बयान। ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर हर राज्य अलर्ट मोड पर है। कई राज्यों में रात्रि कर्फ्यू लगा दी गई है, पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा है कि Bihar में अभी नाइट कर्फ्यू की जरूरत नहीं है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Bihar की स्थिति सभी राज्यों से बेहतर है। Nitish Kumar ने कहा है कि Bihar में फिलहाल नाइट कर्फ्यू लगाने की स्थिति नहीं है। मुख्यमंत्री का देश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते केस को लेकर यह बयान आया है। गौरतलब है कि पिछले दिनों सीएम Nitish Kumar सहित स्वास्थ्य विभाग के मंत्री और तमाम अधिकारियों ने इससे निपटने को लेकर समीक्षा की थी। इसमें चर्चा की गई थी कि किस तरह से लोगों को कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से बचाया जा सके। बता दें कि यूपी और महाराष्ट्र समेत कुछ राज्यों ने नाइट कर्फ्यू की घोषणा की है। हरियाणा और गुजरात में भी नाइट कर्फ्यू लगाने पर फैसला लिया गया है। यूपी सरकार की तरफ से जारी आदेश में 25 December से रात्रि 11 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक कोरोना कर्फ्यू लागू करने का निर्देश दिए गए हैं। मध्य प्रदेश में भी रात के 11 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक हर रोज नाइट कर्फ्यू रहेगा। वहीं महाराष्ट्र में रात के 9 बजे से लेकर सुबह के 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू लगाया गया है।
नीतीश के ड्रीम प्रोजेक्ट से जुड़ी शिकायतें अब ऑनलाइन कर पाएंगे, जनता दरबार में पहुंचने से पहले खत्म होगी समस्या। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के ड्रीम प्रोजेक्ट सात निश्चय योजना से जुड़ी शिकायतें लगातार जनता दरबार कार्यक्रम में पहुंचती रही है। खासतौर पर पंचायती राज विभाग की तरफ से चलाई जा रही हर घर नल का जल और गली गली पक्कीकरण योजना से जुड़ी शिकायतों का अंबार जनता दरबार में देखने को मिल रहा है। लेकिन अब मुख्यमंत्री के इस ड्रीम प्रोजेक्ट को लेकर आ रही शिकायतों का निपटारा ऑनलाइन तरीके से हो पाएगा। पंचायती राज विभाग में इसे लेकर ई निश्चय लॉन्च किया है। इस पोर्टल के जरिए योजनाओं की मॉनिटरिंग की जाएगी। साथ ही साथ अगर किसी व्यक्ति को योजनाओं से लेकर कोई परेशानी है या किसी अन्य तरह की शिकायत दर्ज करनी है तो वह सीधे ई निश्चय ऐप के जरिए शिकायत दर्ज करा पाएंगे। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने ई निश्चय को लॉन्च किया है। ई निश्चय ऐप का इस्तेमाल करते हुए कोई भी व्यक्ति इसे अपने मोबाइल पर डाउनलोड कर सकता है और इसके जरिए अपनी शिकायत दर्ज करा सकता है। शिकायत दर्ज कराने वाले का लोकेशन भी ई निश्चय पर पहुंच जाएगा। ई निश्चय पर कंप्लेन दर्ज होने के बाद ही उस पर कार्रवाई शुरू हो जाएगी। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि नल जल योजना के बेहतर संचालन के लिए यह रास्ता अपनाया गया है। इसके जरिए निर्वाचित वार्ड सदस्य अनुरक्षण की जिम्मेदारी दी गई है। इसके लिए उन्हें हर महीने दो हजार रुपये का मानदेय भी मिलेगा। Bihar में बारिश और बर्फबारी से बढ़ेगी ठिठुरन, जानिए अगले दो दिनों का वेदर रिपोर्ट। Bihar में 28 और 29 दिसंबर को बारिश होने की संभावना है। Bihar मौसम विभाग के अनुसार उत्तर Bihar में अगले दो दिनों में पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की संभावना है। इसके प्रभाव से 27 से 29 दिसंबर के बीच तराई व मैदानी भागों के जिलों में आसमान में गरज वाले हल्के से मध्यम बादल बन सकते हैं। इस कारण 28 व 29 दिसंबर के आसपास कहीं-कहीं हल्की बारिश व बूंदाबूंदी हो सकती है। Bihar के कुछ हिस्सों में 27 दिसंबर को आसमान में बादल छाने लगेंगे। वहीं इस दिन घना कोहरा के साथ पारा 2 से 3 डिग्री सेल्सियस नीचे गिरेगा। 28 और 29 दिसंबर को Bihar के कई क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी होगी, जिसके कारण ठिठुरन बढ़ जाएगी। 30 और 31 दिसंबर को बारिश नहीं होगी, लेकिन आसमान में बादल छाए रहेंगे। दिन में पछुआ हवा 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी, जिसके कारण नए साल में लोगों को ठिठुरन का सामना करना पड़ेगा। स्वास्थ्य विभाग की बड़ी कार्रवाई, पटना के अशोका अस्पताल का रजिस्ट्रेशन सस्पेंड। प्रभात खबर में 17 दिसंबर को अस्पताल में नेत्रदान से रोका तो एम्बुलेंस में निकाला गया कॉर्निया शीर्षक से प्रकाशित खबर पर बड़ी कार्रवाई हुई है। इस मामले में सिविल सर्जन पटना ने क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के तहत राजेंद्र नगर स्थित अशोका अस्पताल का रजिस्ट्रेशन निलंबित कर दिया है। मालूम हो कि अस्पताल में नेत्रदान नहीं करने देने की शिकायत मिलने के बाद मामले की जांच के लिए डीएम के निर्देश पर कमेटी का गठन किया गया था। इसके आधार पर ही यह कार्रवाई की गई है। कमेटी की रिपोर्ट में कहा गया है कि अस्पताल में हरजोत कौर की मृत्यु होने के बाद नेत्रदान के लिए दधीची देहदान समिति के आग्रह पर आईजीआईएमएस से आई टीम को अशोका अस्पताल में नेत्रदान की प्रक्रिया को पूर्ण होने की अनुमति नहीं दी गई, जिसके कारण टीम द्वारा कॉर्निया निकालने की प्रक्रिया एम्बुलेंस में पूरी की गई थी। बिना मास्क के महावीर मंदिर में एंट्री पर ब्रेक, श्रद्धालु से अपील, दर्शन पूजन के लिए ही आएं, बेवजह नहीं रुके। महावीर मंदिर पटना में अब बिना मास्क के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए मंदिर प्रशासन ने यह कदम उठाया है। महावीर मंदिर न्यास के सचिव आचार्य किशोर ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि कोरोना के नए मामलों को देखते हुए मंदिर प्रशासन ने प्रवेश के लिए मास्क अनिवार्य कर दिया है। आचार्य किशोर कुणाल ने मंदिर आने वाले भक्तों से अपील किया है कि वे सामाजिक दूरी बनाकर मंदिर में दर्शन पूजन किया करें। इसके साथ ही सुबह 10 से 12 बजे तक मंदिर में भक्तों की संख्या ज़्यादा रहती है, इसीलिए इस अवधि में भक्तों को मंदिर आने से परहेज करना चाहिए। मंदिर में एक बार ज़्यादा भीड़ न हो, इसके लिए भक्तों को अलग अलग समय पर अपनी सुविधा से आना चाहिए। इससे मंदिर में सामाजिक दूरी बनाए रखने में सहूलियत होगी। nawada बन गया है नया जामताड़ा, साइबर क्राइम करने वाले सत्रह अपराधी गिरफ्तार, गिरोह का सरगना निकला नवनिर्वाचित मुखिया। nawada Bihar का नया जामताड़ा बनता जा रहा है। दरअसल यहां साइबर अपराध में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। साइबर अपराध के खिलाफ पुलिस लगातार अभियान चला रही है। इस बीच nawada पुलिस को बड़ी सफलता हासिल हुई है। साइबर अपराध के खिलाफ nawada पुलिस के द्वारा चलाए गए अभियान को अब नतीजा लोगों के सामने निकलकर आने लगा है। nawada पुलिस ने एक साथ कुल सत्रह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। वारसलीगंज थाना क्षेत्र के चकवाई गांव से nawada पुलिस के द्वारा गठित टीम ने कुल सत्रह साइबर अपराधियों को एक साथ गिरफ्तार किया है। इनके पास से साइबर अपराध से जुड़े कई सामग्रियां बरामद हुई है। nawada एसपी डीएस सावला राम ने वारसलीगंज थाने में प्रेस वार्ता कर यह जानकारी दी। गिरफ्तारी के दौरान पुलिस टीम को एक लाख पैंतीस हजार सात सौ सोलह रुपये नगद, नौ बैंक पासबुक, दस मोबाइल, पाँच एटीएम, एक चेकबुक, एक आधार कार्ड और अलग अलग कंपनियों के कई दस्तावेज भी बरामद हुए हैं। वहीं गिरोह के कुछ सदस्य अभी फरार हैं। गिरोह का मुख्य सरगना वारसलीगंज प्रखंड का एक नवनिर्वाचित मुखिया है, जो अभी भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।